जहिन आप सबका बहुत-बहुत स्वगत है आज किस वीडियो में मैं आपको live demonstration देने जा रहा हूँ एक migration के process को आपने अप्रूब कैसे करना है सबसे पहले आप जानते हैं कि migration करवाने के लिए किसी भी student को सबसे पहले jkbos की official website पे जाके migration के लिए apply करना होता है जैसे ही बच बच्चे की request दो school में जाती है एक उस school में जाती है जहां से बच्चा out होने जा रहा है और एक उस school को जाती है जिस school में बच्चा in होने जा रहा है जहां पर admission लेने जा रहा है अब जहां पर आप जो school का का काम होता है वो main काम होता है चाहे जिस school से जा रहा है उस school को भी उ उस बच्चे की जो request है वो जेके बोस की official website पे चली जाती है फिर उसके बाद जेके बोस के द्वारा उस बच्चे को email के थूँ एक message किया जाता है कि आपने physically इस दिन जेके बोस की ब्रांच में आना है और आपने जो document है वो आपने verify करवाई है जैसे ही जेके बोस के द्वारा बच्चे के document, physically document verification हो जाएंगे next उस बच्चे को क्या करना होगा जेके बोस के द्वारा एक link live किया जाएगा जिसके जर्ये बच्चे को अपनी online fee pay करनी होगी इसके बाद ही बच्चे की जो migration होगी वो complete होगी same process eligibility का रहने वाला है तो आज किस वीडियो में मैं आपको detail में बताने वाला हूँ चाहे आपका कोई private school है, government school है तो आपने किसी बच्चे की जो अगर request आपके school में आई है तो आपने उसको approve, reject कैसे करना है इसके बारे में मैं आपको live step by step demonstration देने जा रहा हूँ सबसे पहले मैं आपको जहां पर बता दूँ कि हर एक school की दो ideas होती है, school ID, principal ID, सारा process जो भी होगा सभी का सभी principal ID से होगा, चाहे कोई बच्चा किसी के school में in हो रहा है, उसे भी अपनी principal ID में जाके ही उस बच्चे को approve करना होगा, और चाहे किसी school से वो बच्चा out हो रहा है उसे भी अपनी principal ID को ही login करना होगा, login करने के बद बच्चे की request को उसने भी approve करना होगा, सबसे पहले आपने अपने phone जा laptop में, जिसमें भी आप ये process करने जा रहे हैं, उसका कोई browser open कर लें, और browser open करने के बद उसकी search वार में आप type कर सकते हैं, जहां तो आप type करें JK Boss, तो आपके सामने जहां पे आ जाएगा, तो आपने JK Boss.nic.in आप इस link पे click कर दें, click करने के बद आपके सामने JK Boss की जो official website है, वो open हो जाएगी, तो जहां पे आपको links मिल जाएगे, तो जहां पे आप देख सकते हैं, आपको जहां पे link मिल गया है, eligibility and migration request, आप इस पे click कर दें, ज आपके सामने जैसे ही official login बाला page आ जाएगा, तो जहां पे आपने क्या करना होगा, username की जगा, principal ID, जहां पे आपने enter करनी है, school ID नहीं, principal ID, और इसके बाद password में आपने जो भी password आपको JK Boss के दोरा provide किया गया है, जहां आपने जो भी change किया हुआ है, वो आप जहां पे enter करने क आपके सामने official जो principal ID का dashboard है, वो आपके सामने open हो जाएगा, तो जहां पे आप देख सकते हैं, आपके सामने यो dashboard है, वो open हो जाएगा, number one जहां पे आप देख सकते हैं, student registration statics, तो जहां पे total form received, form approved, तो इस तरह से आपको एक notification आजाएगा, next जैसे आप left side थोड़ा सा scroll down करें सबसे top पे आपको आपकी principal ID मिल जाएगी, number two, sub office, जो भी जेके बोस का sub office होगा, जहां से आपका school belong करता होगा, उसका नाम आजाएगा, आपकी district आजाएगी, आपका winter zone है, summer zone है, जहां पे आजाएगा, next dashboard, approve student, push data to board, जैसे हम जेके बोस में अपने examination form field करते हैं, तो data को किस प्रकार से push किया जाता है, इस option से किया जाता है, next आप जहां पे देख सकते हैं, eligibility migration, आपके सामने एक option आएगा, तो आपने इस option पे click कर देना है, जहां पे आप देख सकते हैं, eligibility and migration, तो आपने eligibility and migration के option पे जैसे आप click करते हैं, click करने के बाद आपके सामने एक next tab open हो तो जहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आपके सकूल से बच्चा आउट हो रहा है, तो आपने Out Migration पर क्लिक करना है, अगर आपके सकूल में बच्चा रहा है किसी दुसरी स्कूल से, तो आपने अगर उस Data को देखना है, तो आपने Incoming Migration Request पर क्लिक करके Show Data पर क्लिक करन है अगर कोई बच्चा eligibility वाला है जैसे कि वो किसी cbse जा एंडर बोर्ड से जेके बोस में आना चाहता है तो उसकी request आपको eligibility request में मिलेगी जैसे कि हमारे case में अगर बच्चा हमारे request में होगा बहां से आपने उसका approve करना है तो जहां पर आप देख सकते हैं कि एक बच्चा जो किसी स्कूल से जा रहा है दोनों स्कूल क्या करेंगे same time पे जैसे ही बच्चा online migration के लिए apply करता है दो स्कूल में जिस स्कूल में वो presently है जिस स्कूल से वो जाना चाता है उसको भी एक request जाती है और जिस स्कूल में वो जाना चाता है उसको भी एक request जाती है जहां से बच्चा जा रहा है उसने out migration को check करना है जिस स्कूल में जा रहा है उसने अपनी principal ID से incoming request को चेक करना है तो जहां पर आप देख सकते हैं हमने out migration पर जैसे select किया तो जहां पर हमें मिल गया कि एक बच्चा ने जो request डाली हुई है वो हमारे school से जाना चाहता है तो उसकी request जहां पर आई हुई है तो जहां पर आप देख सकते हैं बच्चे क पूरी detail जहां पर आजाएगी जैसे आप इस यहां पर view पर click करेंगे तो आप देख सकते हैं बच्चे की पूरी detail की कौन सा बच्चा आपके school से migrate जहां पर देख सकते हैं उस school में जिस school में वो जाना चाहता है उस school का नाम भी आपको जहां पर mention हो जाएगा इस तरीके से उ उसकी request को आपने जहां से reject करना है तो आप reject पर click करेंगे तो बच्चे की पूरी महनत जहां से उसकी request reject करने से आपने उसको disapprove कर दिया है अगर आप जहां से approve ही आप करना चाहते हैं तो आप जैसे approve पर click करेंगे बच्चे की request है वो आपके end पर approve हो गई है इसी तरह से आप coming request पे ही click करना होगा तब ही उसे इस बच्चे का data show होगा और उस school को भी अपनी request को यहां पे इसको approve करना होगा जैसे ही approve होगा फिर ही उस बच्चे का data जो की जेके बोस की official website पे जाके वो चला जाएगा और जेके बोस की तरफ से बच्चे को email के थूँ उसे एक date दी जाएग बच्चा आपने सभी document वहाँ पे लेके जाएगा और physical document verification होने के बाद ही जेके बोस के द्वारा फिर से एक link निकाला जाएगा जिस link के जरिए बच्चा आपनी migration जा eligibility जो fee है वो pay करेगा सबसे पहले आपका document verification का process होगा दोनों school आपकी request को approve करेंगे तब ही जेके बोस में आपकी request जाएगी इसलिए अगर कोई बच्चा इस वीडियो को देख रहा है और आपने migration के लिए apply किया है तो सबसे पहले आपने दोनों school को approach करना है जैसे ही सबसे पहले आपने अपना online form fill किया next आपने जिस school से आप जाना चाते है उस school को बोलिए कि मैंने request डाल दी है दोनों schools के द्वारा उस request को approve किया जाता है तभी आपकी request को जेके बोस में forward किया जाता है तभी आपकी document verification का process होगा जे process थोड़ा सा लेंदी है एक बच्चे के लिए लेकिन इसलिए हर एक school की जिम्मेवरी बनती है जैसे ही कि migration जा eligibility बाला कोई भी link open होता है तो आप अपने principle ID से continuously बच्चों को monitor करते रहिए कि कोई request आई तो नहीं है अगर कोई आई है तो आप उसे genuine ground पर अगर उसकी request है आप उसे accept जा रेजेक्ट कर सकते हैं आपको approve डिसप्रूब आपको करना ही होगा तब ही बच्चे की migration हो पाएगी otherwise बच्चा hanging में ही रहेगा उसका document verification का process भी कोई query है आपके मन में कहीं पर भी आपको समझ नहीं है आप मेरे वीडियो के comment box में comment करें definitely आपकी इसके उपर help की जाएगी thank you thank you watching take care मिलते हैं जल्द एक new update में